आजकल के समय में मैंने देखा है कि बच्चे English की तरफ बहुत मुड़ रहे हैं, लेकिन अपनी जो मातृभाषा है, मदर टंग है, उसकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। हम ये नहीं कह रहे कि English नहीं आनी चाहिए, वो तो इंटरनेशनल लैंग्वेज है, लेकिन जिस बच्चे को अपनी मातृभाषा ही नहीं आती, वो क्या तरक्की करेगा? जितने भी बड़े साइंटिस्ट हुए, राजनीतिज्ञ हुए, है ना, आप ध्यान रखिए, अपनी मातृभाषा में ही पल बढ़कर आगे बढ़े हैं, तभी उन्होंने तरक्की करी है। इसलिए मातृभाषा का ज्ञान भी होना जरूरी है। आजकल के बच्चों को ये सिखाया जाना जरूरी है कि Hindi और English को दोनों को एक साथ, उन दोनों का पर्याप्त ज्ञान हो। तो ये Riddhi है जो आपको इसके बारे में बताएगी, कॉम्बिनेशन करके बताइए बेटा। Hindi महीनों के नाम बताइए पहले।
चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फागुन।
अच्छा, इसमें ये बताइए अब कि जो चैत्र आता है वो कौन से महीने में आता है?
चैत्र आता है मार्च अप्रैल में,
अच्छा, अब ये बताइए फागुन कौन से महीने में आता है?
फरवरी मार्च में,
और होली कब मनाई जाती है?
मार्च में।
बहुत बढ़िया।